नमस्कार, इस वीडियो में हम भारत के प्रसिद्ध मूर्तिकार रामकिंकर बैज, उनके कार्य और उनके जीवन के बारे में चर्चा करने वाले हैं। रामकिंकर बैज 1906 से 1980 तक के जीवन चक्र में भारत के प्रसिद्ध मूर्तिकार के रूप में ख्याति प्राप्त किए। आधुनिक भारतीय मूर्तिकला के सबसे अग्रणी कलाकारों में इनकी गिनती की जाती है। रामकिंकर बैज का जन्म पश्चिमी बंगाल के बांकुरा में एक आर्थिक और सामाजिक रूप से विपन्न परिवार में हुआ और बांकुरा के पास में एक जुग्गीपाड़ा गांव था, यहीं से इनकी आरंभिक शिक्षा हुई और यहीं से कला के प्रति इनकी रुचि जागृति हुई। वह न केवल एक प्रतिष्ठित मूर्तिकार थे बल्कि एक चित्रकार और ग्राफिक आर्टिस्ट भी थे और अपने दृढ़ संकल्प की वजह से भारतीय कला के प्रतिष्ठित प्रारंभिक आधुनिक कलाकारों में से एक बने। रामकिंकर जी की स्मारकीय शिल्प कृतियों, मतलब मॉन्यूमेंटल जो होते हैं, मॉन्यूमेंटल स्कल्पचर जो होते हैं, उन उनकी वजह से उनकी एक अलग पहचान बनी। तो शुरुआत में जब वे पढ़ ही रहे थे, आरंभिक शिक्षा ग्रहण कर रहे थे, तो उनकी प्रतिभा को सबसे पहले 1925 में मॉडर्न रिव्यू के एक संस्थापक थे रामानंद चटर्जी, उन्होंने पहचाना और कला की शिक्षा हेतु शांति निकेतन के कला भवन में भेजा। और उस वक्त वहां पर नंदलाल बोस जैसे कला विशेषज्ञ पढ़ा रहे थे और उन्हीं के सानिध्य में इन्होंने अपनी कला शिक्षा ग्रहण करी। वर्ष 1970 में भारत सरकार ने उन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया। और रामकिंकर बैज ने एक अपनी बहुत प्रसिद्ध शिल्प निर्माण किया था, सांथाल परिवार। तो ये जो सांथाल परिवार नाम की मूर्ति है वह आज भी शांति निकेतन के विश्वविद्यालय जो है उसके प्रांगण में खड़ी हुई है। इसके अलावा रामकिंकर बैज ने सुजाता, कन्या, कुत्ता, अनाज की ओसाई आदि बहुत प्रसिद्ध चित्र और मूर्तियां भी बनाई। अच्छा, इनके बनाने का जो सबसे फेमस मैटर था, जो इनका सामग्रियां थी, वो थी सीमेंट और प्लास्टर तथा पत्थर से इन्होंने बहुत सारी मूर्तियां बनाई। और प्राय वो प्रफुल्ल जीवन शक्ति से भरपूर तथा विकासशील जीवन के विषयों को ही उन्होंने अपने मूर्तियों में स्थान दिया है। और शांति निकेतन का जो समय था उनका, वो बहुत ही उल्लास से परिपूर्ण था। और वहीं उन्हीं शिक्षा के दौरान आर्थिक परिस्थितियों का सामना करते हुए उन्होंने धन अर्जित करना भी प्रारंभ कर दिया था। और इसी समय महाकवि रविंद्रनाथ टैगोर अपने छात्रों के बीच रहते थे। इससे उनका उदारपूर्ण जो प्रभाव था वो सभी छात्रों पर पड़ता था। और यहाँ पर टैगोर के अतिरिक्त अन्य ऐसी बहुत सारी प्रतिभाएं थी जिनका संकल्प, उनकी रुचि और उनकी गहरी मानवता सभी का प्रभाव छात्रों पर पड़ता था।
तो वहां के जो स्थानीय कला थी उसका बैज पर बहुत प्रभाव पड़ा। जैसे लोक कलाओं तथा धरोहरों से प्रभावित होकर वे प्रतिलिपियां, चित्र और मिट्टी से गढ़कर आकृतियां बनाने लगे। बैज ने प्रमुख स्वतंत्रता सेनानियों के शबीह यानी पोर्ट्रेट और रेखा चित्र यानी स्केच बनाए। उनके इसी जन्मजात गुण को देखते हुए बंगला के जो रामानंद चटर्जी हैं उन्होंने उन्हें शांति निकेतन में दाखिला दिया था और शांति निकेतन का वातावरण उन्हें बहुत भाया। नंदलाल बोस जैसे महान कला मनीषी शिक्षक के सानिध्य में बैज ने कला में डिप्लोमा की डिग्री अर्जित कर ली। अब उनके कला और ज्ञान का जो प्रयोगात्मक अनुभव को देखकर शांति निकेतन में मूर्तिकला विभाग जो है वहां का प्रमुख के पद के रूप में उन्हें आमंत्रित किया गया। वहां के हेड रहे। और नंदलाल बोस तथा विनोद बिहारी मुखर्जी जो कि बहुत महान कलाकार हैं वहां के, आ, के उनके साथ मिलकर इन्होंने शांति निकेतन को एक विश्वविख्यात संस्थान बना दिया और वहां का कला भवन जो है, कला विभाग जो है वो विश्व प्रसिद्ध स्थान बन गया। और वहां पर पारंपरिक शिक्षा के अलावा व्यक्तिगत विकास पर भी ज्यादा ध्यान दिया जाने लगा। बैज की कला का मुख्य विषय सामान्य जन, रोजमर्रा की जिंदगी और आसपास के वातावरण परिवेश ही रहे हैं। उन्होंने रियलिज्म में अपने बदलाव के कारण स्कल्पचर के ऊपरी सतह को चिकना कभी नहीं किया, बल्कि मिट्टी या सीमेंट के स्वभाव स्वाभाविक टेक्सचर जो है वो उसको रहने दिया और उनके मूर्तियों का ये खुरदरापन ही उनकी कला की विशेषता बन गया। कला के व्यावसायिक पहलुओं पर उन्होंने कभी ध्यान नहीं दिया। वे कला को साधना समझने वाले बैज शांति निकेतन में कई पब्लिक स्कल्पचर प्रोजेक्ट पर उन्होंने काम किया। अमूर्तन यानी एब्स्ट्रैक्ट और एक्सप्रेशनिस्ट शैली में काम करने वाले वे भारत के प्रथम मूर्तिकार थे। और उन्होंने यक्ष और यक्षी की जो मूर्तियां बनाई वे रिजर्व बैंक के लिए बनाई थी और वो दिल्ली में आज भी मुख्यालय के बाहर लगी हुई हैं। अच्छा, उनके स्टूडियो में बहुत सारे जानवर घूमते रहते थे, जैसे कुत्ते, बिल्लियां उनकी, तो वो स्वच्छंद घूमते थे। तो बैज ने कुत्ते और बिल्लियों के अनेक रेखाचित्र और मिट्टी के स्टडीज भी किए। बैज को गाने और सुनने में भी रुचि थी। तो ललित कला की मानद उपाधि और शांति निकेतन के जो देशी कोत्तम सम्मान भी उन्हें मिला। और कुछ समय बीमार रहने के बाद बैज ने अंतिम सांस ली। तो ये रविन्द्रनाथ टैगोर का जो उन्होंने पोर्ट्रेट बनाया the poet नाम से, इसे भारत का पहला एब्स्ट्रैक्ट यानी अमूर्त शैली का उदाहरण माना जाता है, यानी एब्स्ट्रैक्ट स्कल्पचर सबसे पहला माना गया। और ये पोर्ट्रेट कवि गुरु रविंद्रनाथ टैगोर का है, जिसमें भाव और प्रतीकों के माध्यम से कवि के प्रभावशाली चेहरे को अमूर्तन और यथार्थ के संयोजन में बड़ी कुशलता के साथ दिखाया है। मूर्तिकला के विकास में यह उदाहरण मील का पत्थर साबित हुआ और आगे चलकर अमूर्तन कला का पथ प्रदर्शक बना।
रामकिंकर बैज कला में नवीनता के हमेशा प्रशंसक रहे और हमेशा नए प्रयोग करते रहे। वो भारत के पहले कलाकार थे जिन्होंने सीमेंट में काम किया और उनसे पहले पत्थर, मिट्टी, लकड़ी और धातु ही मूर्ति के लिए सबसे प्रचलित माध्यम माने जाते थे। वाटर कलर के साथ ही तेल चित्र में भी उनका हाथ सधा हुआ था। मुख्यतः लैंडस्केप और कंपोजिशन विधा में काम करने वाले बैज के चित्रों में उनकी मूर्ति कला की झलक दिखाई देती है। उनके चित्र उभरे हुए और लहरिया रेखाओं से उकेरित गतिमान प्रतीत होते हैं। इसका जीवंत उदाहरण उनके मिल, कॉल और संथाल परिवार और परिवेश में बने चित्रों में दिखता है। ये सारे चित्र हम आगे चलकर अभी स्लाइड्स में देखने वाले हैं। तो इस तरीके से रामकिंकर बैज मूर्तिकार के साथ साथ चित्रकार भी थे और उन्होंने बहुत सारे चित्र स्केचेस भी बनाए। रामकिंकर ने चित्रकला के साथ साथ मूर्तिकला भी सीखी और इन दोनों ही विधाओं का पूर्ण विकास उन्होंने अपने स्वभाव के अनुसार किया। उनका मानना था, एक अच्छा मूर्तिकार बनने के लिए कलाकार को स्वयं मिट्टी तैयार करनी चाहिए। सांचे में ढालना, पत्थर, लकड़ी, लोहा काटना, तारों से कुश्ती आदि कार्य सब स्वयं अगर वह नहीं कर सकता तब तक उसका इस कला में पारंगत होना बहुत ही कठिन होता है। तो रामकिंकर की जो भाव और व्यंजना थी वो पूरी तरीके से मौलिक थी। आरंभ में उन्होंने लघु चित्र बनाए, किंतु शीघ्र ही उन्होंने तेल रंगों को भी अपना लिया और इसी माध्यम से उन्होंने अनेक प्रयोग किए। व्यक्ति चित्र, डिजाइन, लताएं, भवन, प्राकृतिक दृश्य सभी को उन्होंने चित्रित किया। व्यक्ति चित्रों में तो बैठे हुए व्यक्ति के स्वभाव भी उतार देते थे। उनके चित्रों में लोक कला तथा शास्त्रीय कला का समन्वय दिखाई देता है। उनकी कृतियों में जीवन के सौंदर्य, पूर्णता, आस्था तथा दृढ़ विश्वास की छाप है। उनके दैनिक जीवन के विषयों को तूलिका, रेखा चित्रों, ब्रश तथा ड्राइंग्स में भी उन्होंने अंकित किया है और उनके 1940 तक रामकिंकर बैज ने अनेक चित्रों की रचना करी, जैसे सुजाता, कन्या तथा कुत्ता, अनाज की ओसाई उनके सबसे प्रसिद्ध चित्र माने गए हैं। ये मूर्ति शांति निकेतन में आज भी विद्यमान है और लोग एज अ टूरिस्ट इन्हें विजिट करने भी आते हैं।
तो सीमेंट और कंक्रीट से संथाल परिवार नामक शिल्प का निर्माण जो किया वो 427 सेंटीमीटर ऊंचा था। इसके अतिरिक्त अन्य मूर्तियां शांति निकेतन में यत्र तत्र यहाँ वहां सुसज्जित हैं, जैसे दोपहर की विश्रांति में श्रमिक और मेहनत कस किसानों किसानों का सजीव और यथार्थ चित्रण इन्होंने किया है। ये सुजाता नामक स्कल्पचर जो पूरी तरीके से सीमेंट और खुरदरी सतह से बनाया गया है। गौतम बुद्ध का स्कल्पचर, टैगोर का पोर्ट्रेट। रामकिंकर ने बहुत सारी मूर्तियों का निर्माण किया और बहुत ही मेहनत के साथ वे हमेशा दिन भर काम करते रहते थे। रामकिंकर कहते थे कि यदि आपको देवी देवताओं की मूर्ति बनानी है तो उनकी मूर्ति बनाने से पहले देवी देवताओं को मन में आसन दो, वरना मूर्ति तो कलाकार सरस्वती की गढ़ता है और उसके मन में होता है राक्षस। इस तरीके से वे पूरी तरीके से अपने मन को भी अपने काम में लगाने की बात करते थे। रामकिंकर बैज ने अपने कई चित्रों में पोर्ट्रेट्स किए, रेखा चित्र किए इसमें, और उनका माँ बेटा, कृष्ण जन्म आदि पर क्यूबिज्म का भी उनका छाप नजर आती है। तो कहीं कहीं पे कई चित्रों में प्रभाववादियों के प्रकाश, सेजा के अंतराल, घनवादियों के तत्व और थोड़ी ट्रांसपेरेंसी आदि भी दिखाई देती है। इस प्रकार से रामकिंकर बैज ने मिट्टी, बालू, पत्थर, प्लास्टर, कंक्रीट आदि की बहुत सारी मूर्तियां बनाई और अब बहुत ही सच्ची लगन और तन्मयता के साथ बनाई। तो इनका मूर्ति कला के प्रति जो झुकाव था वो बिल्कुल चित्रकला के समान ही रहा और दोनों ही क्षेत्रों में इन्होंने अपनी छाप छोड़ी। और इनकी स्कल्पचर्स में जो था गठन था, जो बॉडी स्ट्रक्चर था, शरीर रचना, अनुपात, अंग प्रत्यंग के उभार और उसमें लघुता और दीर्घता के अनुसार जो भी विशेषताएं थी वो सभी उन्होंने बहुत ही अच्छी तरीके से दिखाई। एक अगस्त 1980 को इनका देहावसान हो गया और इस तरीके से रामकिंकर बैज, जो कि किंकरदा नाम से पूरे भारतवर्ष में छात्रों के और कलाकारों के बहुत ही प्रिय मूर्तिकार के रूप में जाने गए।